इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन यानी isro के साथ साथ सभी भारतीयों और दुनिया भर की नजरें मिशन chandrayaan 3 पर टिकी हुई हैं। भारत में chandrayaan 3 की सफल लैंडिंग के लिए दुआएं मांगने का दौर जारी है। इसी कड़ी में लखनऊ में इस्लामिक सेंटर ऑफ इंडिया में बच्चों के द्वारा स्पेशल नमाज अदा की गई। इस दौरान मिशन chandrayaan 3 की सफल लैंडिंग के लिए दुआएं मांगी गई। 23 अगस्त की शाम को 6:04 पर chandrayaan 3 की चांद के दक्षिणी ध्रुव पर लैंडिंग होने वाली है।
खुशी का माहौल है, बल्कि हम लोगों की तो ये दुआ थी, जब ये लॉन्च हुआ था रॉकेट, तभी से सब दुआओं का जिक्र कर रहे हैं कि यकीन था कि ये चंद्रयान पहुंचेगा और ये पहुंच के कल दिखाएगा। और जितने हमारे स्टूडेंट हैं खुशी का मुजाहरा दिखा रहे हैं और एक बहुत बड़ी खुशी हम लोगों को महसूस हो रही है कि हमारे देश का नाम रोशन होगा कि एक चंद्रयान। और ये जो हमारे साथी हैं इनकी भी यही एक कोशिश है कि हम भी आगे चल के साइंटिस्ट बने और इसी तरह हम अपने देश का नाम रोशन करें।
चंद्रयान लॉन्च हुआ है, बस हम लोग की यही तमन्ना और दुआ है कि वो अच्छे से चांद पे लैंड हो जाए और इंशाल्लाह लैंड भी होगा। और जब ये लैंड हो जाता है इंडिया के लिए काफ़ी बेनिफिट रहेगा, इससे काफ़ी बड़ी रिसर्च आएगी इंडिया की तरफ। और हम लोग की दुआ है, अभी हम लोग ने नमाज में ही दुआ की है कि इंशाल्लाह अच्छे से लैंड हो जाए और जो भी हमको मालूम पड़ता है चांद पे नई रिसर्च होती है उससे हम लोग को फ़ायदा ही होने वाला है और काफ़ी इंडिया तरक्की करेगा उसके बाद। और हम लोग चाहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा तरक्की हो। हम लोग भी साइंस पढ़ते हैं, हम लोग को भी पता है काफ़ी मुश्किल टास्क है ये इंडिया के लिए, और ये हो जाता है तो इंडिया isro जो है काफ़ी आगे चला जाएगा, नासा की टक्कर में आ जाएगा।
chandrayaan 3 की कल लैंडिंग साथ खैरियत के और पूरी तरीके से सेफली चांद पर हो, मून पर हो, इसलिए हमारे यहाँ भी इस्लामिक सेंटर में मदरसे में बच्चों ने नमाज में खुसूसी उसके लिए दुआ भी की। और सिंस चांद की अहमियत तमाम मज़ाहिब में, हमारे यहाँ मज़हब इस्लाम में भी, हिंदू मज़हब में भी एक अलग है, इस वजह से इस मिशन से और भी ज़्यादा हम लोगों को इससे लगाव है। और चूँकि बच्चे यहाँ पे साइंस भी पढ़ रहे हैं, इस वजह से उसको लेकर के बच्चों के अंदर काफ़ी क्यूरोसिटी है। और इसके लिए मैं इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन isro के तमाम साइंटिस्ट को, तमाम ऑफिशियल्स को दिली मुबारकबाद पेश करता हूँ। और ज़ाहिर सी बात है, अगर ये लैंडिंग कल सेफली हो जाएगी अनएक्सप्लोर्ड लूनर साउथ पोल पे, तो India will be the first country to successfully do this. So इन तमाम बातों के मद्देनज़र हम लोग की यही तमन्ना और आरज़ू है कि इसमें isro को और isro के साथ साथ पूरे मुल्क को कामयाबी हासिल हो।